नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल एके इस्टडी ओनलाइन में और आज हम बात करने वाले हैं प्लैटिपस की तरह ही एक ऐसे जीव के बारे में जो अंडे देता है लेकिन अपने बच्चों को दूद पिलाता है तो आज हम बा आधिप में पाए जाने वारा एक अत्यंती विच्चतर जीव है प्लैटिपस की तरह ही अनोखा इस्तनपाई जीव अपना वंस आग बढ़ाने के लिए अंडे तो देता है परंतु शिशू एकड़ना के पैदा होने पर मानव की ही तरह माता एकड़ना अपने शिशू को दुगदपान कराती हैं मोनोट्रीम नाम के प्राची निस्तनपाई सम्हू के मातर दो ही सदस से आज के योग में बचे हुए हैं एकड़ना और प्लैटिपस एकड़ना पूरे ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया भर में पाए जाते हैं हालंके यह आसानी से दिखाई नहीं प पर भी यह पाई जा सकते हैं जहां यह प्रकरती के बीशन रूप से अपनी सुरच्छा के लिए खोहों वा दरारों में सरण या सीत काली सुसुपता वस्था की साहता ले लेते हैं धीमी गती से चलने वाले इस जीव का सिर बलब की भाती गोल और उबरा हुआ होता है नाक के मुख में दांत नहीं होते हैं और यह चीटियों और दीमकों के आहर पर ही अपना पूरा जीवन व्यतीत करता है अपने लंबे थूतन और आगे के सक्तिसाली पंजों की सहायता से एकड़ना दीमकों के बिलों को तहस नहस कर बौखलाई हुई दीमकों को चट कर जाता है एकड़ना का पूरा सरीर तीखे कांटों से गिरा होता है जिनके बीच की तुचामे नरम बाल होते हैं इसलिए चीटियों या दीमकों के दंस से इसको किसी भी प्रकार का बहर नहीं होता है किसी अन्य प्रकार के खत्रे का एसास होने पर यह अपने कांटों के तीखा कर एक गोले के रूप में घूम कर अपने नरम उदर को बचाने का प्रयात्र करता है या फिर अपने उदर को मिट्टी में खोद कर छिपा लेता है जिससे केवल कांटे ही आक्रमनकारी को नजराएं नर एकड़ना के प्रष्ट पर एक कांटेदार हड़ी होती है परन्तु इसमें विश्ण नहीं होता है परन्तु जुलाई से अगस्त के बीच में अपने जननकाल के समय अपने सरीर से यहर ऐसी तीखी गंद छोड़ते हैं जिससे के विपरीत लिंग के सदस्यों को इनकी उपसिती का पता चल जाए इस दौरान किसी एक मादा के पीछे कई सारी नर एकटना एक ट्रेन बनाकर तब तक पीछा करते रहते हैं जब तक कि मादा सहवास के लिए तैयार नहो जाए नर एकटना के साथ सहवास के लगबग दो सबताहबाद एक मलायम कबच वाला अंड़ा मादा एकडना के पेट की थेली में स्वेम जमा हो जाता है ऐसी थेली औस्ट्रेलिया में पाई जाने बारे लगबग सभी इस्तन पाईयों जैसे कि कंगारू और कोवाला पसूओं के उधर भाग में भी पाई जाती है दस दिनों के बाद मादा एकड़ना की थेली में अंडे से सिसू एकड़ना का जनम होता है जनम के समय सिसू एकड़ना की तचा पर कोई भी बाल या कांटे नहीं होते हैं माता एकड़ना के इस्तन नहीं होते हैं इसलिए सिसू एकड़ना अपना मुख ठेली में विशेश प्रकार के बालों से चिपका लेता है। माता की दुख्द गरंथियों से रिषने वाला दूद इन बालों से होकर सिसू के मुख में लगातार पहुंशता रहता है। सिसु एकटना अत्यांती व्रगती से विक्सित होता है, अपने जीवन के पहले 45 दुनों में इसका भार जन्म के समय के भार से 500 गुना बढ़ सकता है, इस समय में इसके सरीर पर कांटे भी उत्पन हो जाते हैं, जिनके कारण माता को इसे अपनी थैली में लेकर बिचरान करने सुविदा मैसुस होने लगती है, इस कारण माता अपने सिसु के किसी चट्टान की दरार या खोव में चिपा देती है, और प्रतेक 5-6 दुनों में दुग्द पान कराने के लिए लोट कर आती रहती है, यह कारकिरम करीब 6 महीनों तक चलता रहता है, डिंगो आस्ट्रिलि जिया का कंगारी दुईप बच्चक पस्वों से मुक्त कर दिया गया है, इसलिए इस दुईप पर एकड़नाओं और अन्य पस्वों की भरमार पाई जाती है, और जंगलों में एकड़ना आसानी से दिखाई नहीं पड़ते हैं, क्योंकि यह बड़े भीरू और सर्मीले कि जिव होते हैं, दीमों के टीरों के पास खुदाई करने पर यह दिखाई पड़ सकते हैं, इनका मल चमकीली पर्त से ढखी लंबी गोलियों के समान होता है, जिनमें चीटियों के अद पचे हवसेश दिखाई पड़ते हैं, इसकी सायता से भी एकड़ना के निवासिस्थान का ज्यान हो सकता है, तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा, और वीडियो कर अच्छा लगा हो, तो इसे लाइक और सेर करना मत भूलिएगा, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत तो बस, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार, जय हिंद,